प्यार करना मुश्किल नहीं है मुश्किल है प्यार का इजहार करना और उस प्यार को हासिल करना और दुनिया की सबसे बड़ी तकलीफ है एक तरफा प्यार कोई भी तुमें अच्छा लग सकता है और तुमें उससे प्यार भी हो सकता है लेकिन जातर मावलों में तुम जिस से प्यार करते हो वो भी तुमसे प्यार करे ऐसा नहीं होता और यही एक तरफा प्यार या one-sided love बन जाता है किसी को दिल से चाहते हो तो उससे उमीद करना कि वो भी तुम्हें प्यार करे ये नैशुरल है लेकिन ज़रूरी नहीं कि वो भी तुमसे वैसा ही प्यार करे क्योंकि तुम जिससे प्यार करते हो हो सकता है वो किसे और को पसंद करता हो So, तुम जितने ज़ादा प्यार की उमीद उससे करोगे, तुम्हें तकलिप भी उतना ही ज़ादा मिलेगा One-sided love का कोई future नहीं होता जब प्यार एक तरफा हो, तो लोग दो चीज़ करते हैं एक तो जवर्दस्ति अपने प्यार को पाने की कोशिश करते हैं और यही चीज़ करने के लिए ऐसा कुछ कर बैठते हैं कि जिसे नहीं करना चाहिए था मेरी नहीं हुई तो किसी की भी नहीं होगी, दोनों की लाइफ खरब कर बैठते हैं और दूसरा वो इंतिजार करते हैं कि उससे प्यार का ऐसास होगा और वो आपस आएगी और इसी उमीद में वो खुद को मिटाने के लिए भी तयार हो जाते हैं और वो प्यार करते रहते हैं, प्यार करते रहते हैं यार ये दोनों चीज़े गलत हैं जो लोग जबर्दस्ति प्यार को पाने की कोशिश करते हैं उनको प्यार तो नहीं मिलता इसके उल्टा वो बद्दाम हो जाते हैं या जेल में होते हैं और जो लोक सिर्फ इंतजार करते हैं उनके लिए बोल रहा हूं क्यों यार? क्या ऐसा करने से तुम्हें तुम्हें तुम्हारा पैर मिल जाएगा? कभी नहीं क्या तुम खुश रह पाओगे? कभी नहीं तुम्हारी परिवार के लोग तुम्हें ऐसे हालत में देखकर खुश होंगे? कभी नहीं यार अक्चुलि तुम्हारा दिमाग तुम्हें गलासला दे रहा है तुम्हारा दिमाग हमेशा तुम्हें ऐसा target देगा जिसके बारे में तुम सोच भी न सको और तुम्हारे दिमाग को आराम मिल सके इसलिए तुम्हारा दिमाग तुम्हें ऐसे किसी बड़े सपने या चमतकार में उल्जा देता है जिसे सोच कर तुम सपने लेते हो और तुमारा दिमाग आराम करता है और एक तरह के लोग होते हैं जो कुछ करना नहीं चाहते हैं वो बस अपने failure को छुपाने के लिए प्यार का बहना वराते हैं यार तुम जिससे प्यार करते हो वो भी इंसान है उसकी भी feelings हैं उसे भी पसंद ना पसंद करने का हक है हो सकता है तुम जिसे पसंद करते हो वो तुमें बिलकूल ही पसंद ना करता हो तो किसी पर जबर्विस्ति करने वाले तुम कौन होते हो ठीक है तुम बहुत अच्छे हो बहुत प्यार करते हो लेकिन जब उसे इस बात का ऐसासी नहीं हो रहा है तो तुम टाइम वेस्ट क्यों कर रहे हो उसे बार बार क्यों बोर रहे हो कि तुम उससे बहुत प्यार करते हो यहाँ बोलने से कुछ नहीं होता दम है तो अपने प्यार को साबित करके देखाओ किसे और से प्यार करो और बहुत प्यार करो तुम्हारे प्यार कर दोकर उसे आइसास होना चाहिए कि उसने क्या खोया है और तुम्हें प्यार करना आता है जरूरत उसकी बताओ खुद की नहीं आज तुम शायद उसके लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हो बहुत सारे sacrifice भी तुम कर चुके होगे लेकिन एक ऐसा time आएगा कि तुम्हें ऐसास होगा कि तुमने बस सिर्फ time waste किया है तो अभी सबसे बड़ा सवाल है कि onsighted love हुआ तो क्या करोगे यार तुम जिससे प्यार करते हो उसे दिल खुल कर अपने दिल के बाद बताओ जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी बताओ बड़े प्यार से उसे propose करो उसे समझा कर बता अपने feelings को अगर वो हा करती है तो बड़ी अच्छी बात है लेकिन अगर वो ना करे तो बार-बार उसे बोलकर उसे तंग मत करो बिल्कुल ऐसे जो तुमें पसंद ही नहीं करता उसे बार-बार तंग करके क्या मतलब है यार तुम जिसे एक तरफा प्यार करते हो वो तो किसी पसंद की इनसान के साथ खुश रहेगी जहाँ तुमारे प्यार की कीमत नहीं है जहाँ तुमारी कोई वैल नहीं है वहाँ बेज़द क्यू होते हो इससे तो तुम अपने साथ-साथ उसके लाइट को भी खराब कर दोगे इससे उसके दिल में प्यार तो नहीं करते हैं motivational speaker बोलते हैं try करते रहो try करते रहो try करते रहे ना बड़ी अच्छी बात है लेकिन इसकी भी एक limit हने चाहिए यार बहुत ब़र fail हो रहे हो तो target बदल लेने में कोई बुराई नहीं है तुम्हें वही काम करना चाहिए जो तुम अच्छे से कर सकते हो सो वीडियो अच्छी लेके तो like करो कोई सवाल है तो comment करो चैलन को subscribe करो और bell notification on करो वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद आपका समय बहुत बहुत ही अच्छा हो खुछ रहिए अपना ख्याल रखे बाई बाई